Hello good morning viewers, welcome to back my channel. आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही डिफरेंट और यूनिक तरीके का नाश्ता, जिसे देखकर हर कोई खाना पसंद करेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी मैदा। यहाँ आप मैदे की जगह गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। स्वाद अनुसार इसमें नमक मिलाना है और यहाँ पे पिंच ऑफ हल्दी मिलाना है। हल्दी से बहुत अच्छा सा कलर आता है और इन दोनों को हमें अच्छे से मिला लेना है। यहाँ हम आटा लगाने वाले हैं तो थोड़ा सा मोइन लगने वाला है, तो यहाँ आप तेल या घी किसी का भी मोइन लगा सकते हैं और इस तरीके से गूँथ कर देखना है कि मोइन अच्छे से बन के तैयार हो, अच्छे से कंप्लीट तैयार हो जाए। तो हमने इसमें हल्का से पानी मिलाकर अच्छा सा नरम मुलायम सा आटा गूँथ कर तैयार कर लेना है और आठ से दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए इसे छोड़ देना है। तब तक हम इसकी स्टफिंग की तैयारी करते हैं। यहाँ पर हमने लिया है एक छोटी चम्मच इतना तेल, इसमें हम आधी चम्मच राई तड़काने वाले हैं और आधी चम्मच ही जीरा तड़काने वाले हैं। पिंच ऑफ हींग मिलाने वाले हैं। अब हम यहाँ लेने वाले हैं पाँच उबले हुए आलू। मैंने आलू को पहले से ही उबाल के रख लिया था। यहाँ पर हम मिलाने वाले हैं कटा हुआ प्याज, दो से तीन हरी मिर्ची और यहाँ पर हरा प्याज भी है कटा हुआ। यहाँ पे आप मिर्ची का स्वाद अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं। मैं थोड़ा बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मिर्ची मैंने कम यूज़ करी है और एक कटा हुआ टमाटर यूज़ किया हुआ है। आपको अदर सब्जियाँ पसंद है तो वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जो हमने बघार तैयार किया था वो भी हम यहाँ पे मिलाने वाले हैं। यहाँ पर हम थोड़ा सा खट्टा सा स्वाद चाहते हैं, इसलिए हम यहाँ पर आधा नींबू भी ऐड कर रहे हैं। इसे बहुत अच्छा सा चटपटा सा स्वाद आने वाला है। आप और भी मसाले पसंद करते हैं तो वो यहाँ पर आप बिल्कुल ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हम लेंगे नमक स्वाद अनुसार जितना आप पसंद करते हैं। यहाँ पर आप काली मिर्ची, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर मिला सकते हैं। मैं यहाँ बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मैं थोड़ा सा कम ही मिलाई हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा आलू ज़्यादा बॉईल है तो मैं थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स मिला रही हूँ ताकि जो हमारा स्टफिंग तैयार हो ना वो थोड़ी सी कड़क से तैयार हो। ऐसे एकदम नरम नरम से स्टफिंग नहीं चाहिए तो हम थोड़ा सा ब्रेड क्रम्स ऐड कर लिए हैं ताकि स्टफिंग इस तरीके से कड़क बनकर तैयार हो। यहाँ पर हमने लेना है हरा धनिया कतरन किया हुआ और मटर। मटर भी यहाँ पर बॉयल उबले हुए हमने लिए हैं। हम दोनों को मिला के अच्छे से मैश कर लेने वाले हैं। इस तरीके से हाथों की मदद से अच्छे से मैश करके इसका भी अच्छा सा डो जैसा बना के तैयार कर लेना है हमने। यहाँ पर आप इसमें भी मसाले ऐड कर सकते हैं। शेजवान चटनी ऐड कर लीजिएगा, उससे बहुत अच्छा सा स्वाद आता है। हमारा आटा जब तक नरम होके तैयार हो चुका है, इस तरीके से बिल्कुल नरम मुलायम सा आटा चाहिए हमें ये रेसिपी बनाने के लिए। तो हमने आटे को अच्छे से गूँथ लेना है ताकि इसके अंदर थोड़े से भी लम्स या किसी तरह की हवा हो तो वो ना रहे। और इस तरीके से गूँथ के अच्छे से हमने इसको तैयार कर लेना है।
आटे को बहुत अच्छे से गूँथना है, जितने मुलायम आप आटा गूंदेंगे उतना अच्छा सा स्नैक बनकर तैयार होने वाला है। तो मैं यहाँ फाइव इक्वल पार्ट में इसे कटिंग कर लेने वाली हूँ और पेड़े जैसे हम बना के तैयार करते हैं ना आटे की लोई वाले, वैसे। यहाँ पर लोई थोड़ी सी बड़ी बन गई है तो मैं इसको हाफ़ कर लूँगी। तो इस तरीके से मैंने हाफ़ कर लिया है और यहाँ पे इसके लंबे लंबे से स्ट्रिप्स बनाकर तैयार कर लेने हैं। थोड़ा सा सूखा सा मोइन लगने वाला है तो इस तरीके से लंबे लंबे से स्ट्रिप्स बना के हमने रेडी कर लेने हैं। ऐसा करने से क्या होता है कि आपकी रेसिपी है वो बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। इस तरीके से थोड़े से लंबे लंबे से स्ट्रिप्स बनकर हमने तैयार करने हैं। मैंने सारे स्ट्रिप्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। करीबन आठ से दस स्ट्रिप्स बनकर तैयार हुई है सिर्फ एक कटोरी आटे में। यहाँ पर हम ग्रीन वाली लेयर्स पहले लगाने वाले हैं इस तरीके से, और इसके बाद में जो हमारे बॉयल्ड आलू की स्टफिंग हमने तैयार तैयार करी थी वो भी हम यहाँ पर ऐड करने वाले हैं। इस तरीके से दो लेयर वाली स्टफिंग बनकर तैयार हो जाने वाली है, जो देखने में तो अच्छी लगेगी, स्वाद में भी बहुत अच्छी लगने वाली है। एक कॉर्नर पर हमने स्टफिंग रख ली है और दूसरे कॉर्नर पर हम चाकू की मदद से इस तरीके से आटे में या आटे की जो पूरी टाइप बनी हुई है उसमें इस तरीके से कट लगाने वाले हैं और इसे यहाँ से हल्के हाथों से इस तरीके से फोल्ड करने वाले हैं। इससे क्या होगा कि एक बहुत ही अलग सा डिफरेंट सा शेप बनकर तैयार होने वाला है। जो नॉर्मल हमारे समोसे कचौरी होते हैं ना, उससे तो बहुत ही अलग होने वाला है। और जो साइड के कॉर्नर है ना, इसे अच्छे से यहाँ पे दबा लेना है, जो स्टफिंग है वो हमारी बाहर ना आए। इसी तरीके से हमने सारे स्ट्रिप्स जो आटे की बना के तैयार करी है, इस तरीके से आटे में कट लगाने हैं, स्टफिंग फिल करनी है और हल्के हाथों से इसे घुमाते हुए गोल गोल हमारे स्नैक्स बनाकर हमने रेडी कर लेने हैं। तेल को अच्छे से गर्म करना है और गर्म करने के बाद में मीडियम टू लो फ्लेम पर हमने इसको डीप फ्राई करना है। यहाँ पर ध्यान देना है कि ये हमारा मैदे के आटे की बनी हुई रेसिपी है, तो इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर हमने पकाना है और कम से कम चार से पाँच मिनट तक, जब तक इसमें हल्का गोल्डन कलर ना आ जाए। इस तरीके से जितने हो सकते हैं एक बार में आप कर लीजिएगा। मेरा कढ़ाई थोड़ा सा बड़ा है तो मैंने एक बार में ही सारे स्नैक्स को बनाकर रेडी कर लिया है। इस तरीके से चाकू की मदद से आराम से हो रहा है, तो मैंने चाकू की मदद से ही इस तरीके से इसको पलटते पलटते हुए पूरी तरीके से पका लेना है। आप हल्का सा पीला कलर देख सकते हैं, हरा कलर देख सकते हैं, ये कलर्स देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो धनिया और मटर को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, वो स्टफिंग आप ज़रूर ऐड करिएगा, उससे बहुत अच्छा सा कलर भी आता है और बहुत अच्छा सा स्वाद भी आता है। तो हमारे स्नैक्स हैं वो बनकर बिल्कुल रेडी है। इस तरीके से हम झारे की मदद से स्टैंड कर लेने वाले हैं इन्हें, और जितना एक्स्ट्रा ऑयल है वो हमने अच्छे से निथार लेना है।
अब मैं आपको दिखाती हूँ इसे तोड़कर कि ये किस तरीके से कुरकुरे बनकर तैयार हुए हैं। जब आपके फैमिली मेम्बर्स इस तरह के लेयर्स वाला स्नैक्स देखने वाले हैं ना तो ज़रूर पसंद करने वाले हैं। अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। मैं इसी मज़ेदार वीडियोस बनाती रहती हूँ जो आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। आप इस रेसिपी को मॉर्निंग टाइम पे या जब भी हल्की फुल्की भूख लगी हो तब बना के तैयार कीजिए। ये सबके मन को लुभाने वाली है। चाय टाइम पे ये बहुत अच्छी लगती है। ट्राई ज़रूर करिएगा। और इस तरीके से आप इसे सॉस के साथ या सिंपल भी इसी तरीके से खा सकते हैं। देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।